बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। Welcome करती हूँ आपका अपने चैनल पर। और आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार से restaurant style beef burgers की रेसिपी लेकर आई हूँ। बिल्कुल ऑथेंटिक स्टाइल में बीफ पैटीज़ बनाएंगे, जैसे कि आपको इंटरनेशनल चेन्स में मिलते हैं। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। इस बकरा ईद पे आप ये burger ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो बीफ का बारीक कीमा ले लिया है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ one teaspoon garlic powder. Garlic powder से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाता है और गोश्त की जो अपनी स्मेल होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। Garlic powder डाल के इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको कोई रेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, इसको हमने फ़ौरन से यूज़ कर लेना है। इस रेसिपी की सबसे ख़ास बात यही है कि इसमें किसी मैरिनेशन की ज़रूरत नहीं होती और within no time burgers ready हो जाते हैं। अब हमने कीमे के पैटीज़ रेडी करने हैं, तो उसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ का ढक्कन ले लिया है। अगर आपके पास burger patty प्रेस है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब ढक्कन से ही काम चल जाएगा तो पैटी प्रेस लेने पे पैसे क्यों ज़ाया करने। इस ढक्कन के ऊपर मैंने एक प्लास्टिक का पीस लगा लिया है। अब थोड़ा सा कीमा लेंगे और उसको इस ढक्कन में डाल के ऊपर से अच्छी तरह से अपनी फिंगर से प्रेस करेंगे। ये प्रेस करने वाला काम आपने बहुत तसल्ली से करना है क्योंकि इसी से पैटी की बहुत अच्छी सी शेप आएगी। ख़ास तौर पे किनारों से आपने बहुत अच्छी तरह से प्रेस करना है। तो बस एक मिनट भी नहीं लगा और पैटी रेडी हो गया है। और प्लास्टिक की शीट लगाने का ये फ़ायदा हुआ है कि मैंने बहुत ही आसानी से पैटी को ढक्कन से बाहर निकाल लिया है। इसी तरह से बाकी के पैटी भी रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे आपने दो चीज़ों का ख्याल रखना है। एक तो ये कि आप जो भी लिड इस्तेमाल करें उसका साइज़ आपके burger बन से थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, क्योंकि पैटीज़ को जब हम फ्राई या ग्रिल करते हैं तो इनका साइज़ थोड़ा सा कम हो जाता है क्योंकि ये थोड़ा सा श्रिंक होते हैं। और दूसरा आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने ये पैटीज़ बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनाने, बल्कि थोड़े पतले ही रखने हैं। तो हमारा दूसरा पैटी भी रेडी हो गया है। और इसी तरह मैंने बाकी के पैटीज़ भी रेडी कर लिए हैं और हाफ़ के जी कीमे से मैंने पाँच पैटीज़ बनाए हैं। अब इनको कुक करने से पहले हम burger sauce रेडी कर लेंगे। एक बोल में मैंने हाफ़ कप Mayonnaise लिए हैं। किसी भी अच्छे ब्रांड के Mayonnaise यूज़ कर सकते हैं। और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ four tablespoon tomato ketchup. घर पे केचप banane ki recipe मेरे चैनल पे मौजूद है, आप चेक कर सकते हैं। और केचप की जगह अगर आप चाहें तो आप चिली गार्लिक सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। केचप डालने के बाद नेक्स्ट मैं इसमें ऐड करूँगी one tablespoon mustard paste. Mustard paste डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। वन टेबल स्पून लेमन जूस का ऐड कर देंगे और इसकी जगह वाइट विनेगर भी डाल सकते हैं। एक से दो चुटकी के बराबर नमक ऐड कर देंगे और इतना ही Black pepper powder भी ऐड कर देंगे।
Mayonnaise और केचप वगैरह में ऑलरेडी नमक होता है तो यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा सा ही ऐड करेंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। और अगर आपको मेरी अब तक की वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक भी कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी मज़े मज़े की वीडियोस देखने को मिलती रहें। यहाँ पे हमारी बेसिक burger sauce तो रेडी हो गई है, लेकिन इसको नेक्स्ट लेवल बनाने के लिए इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे। मैंने टू टेबल स्पून्स के करीब पिकल्ड हालापिनोस ली हैं, इनको मैं बिल्कुल बारीक चॉप कर लूँगी। ये हालापिनोस मैंने घर पे बनाई थी, लेकिन ये बाज़ार में भी बहुत ईजीली जार्स में मिल जाती हैं। इनको बिल्कुल बारीक चॉप करके हम burger sauce में ऐड कर देंगे और इनसे burger sauce का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ये burger sauce बना के आप इसको दो से तीन दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। बस इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में डालें और फ्रिज में रख दें। ये दो से तीन दिन तक बिल्कुल ठीक रहती है, ख़राब नहीं होती। तो burger sauce रेडी हो गई है, अब हम पैटीज़ को कुक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने कास्ट आयरन का ग्रिल पैन लिया है और इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें मैंने two to three tablespoon oil डाल दिया है और इसको मैं ब्रश की मदद से अच्छे से फैला दूँगी। कास्ट आयरन पे ग्रिल करने से पैटीज़ का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, लेकिन अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप नॉर्मल नॉन स्टिक पैन भी यूज़ कर सकते हैं। जब आप पैटीज़ को पैन में रखें तो पैन अच्छे से गर्म होना चाहिए और फ्लेम मैंने मीडियम रखा है, बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं रखा और बहुत हल्का भी नहीं रखा। अगर फ्लेम बहुत ज़्यादा हल्का होगा तो पैटीज़ बहुत ही ज़्यादा पानी छोड़ देंगे और अंदर से ड्राई हो जाएंगे। पैटीज़ को पैन में रखने के बाद इनको हिलाना नहीं है ताकि इन पे अच्छे से ग्रिल मार्क्स आ जाएं। तकरीबन तीन मिनट के बाद इनकी साइड चेंज करेंगे। तकरीबन तीन मिनट के बाद पैटीज़ की ऊपर वाली साइड पे बहुत अच्छी तरह से नमक और Black pepper powder स्प्रिंकल कर देंगे। हमने कीमे में कोई भी स्पाइसेस ऐड नहीं किए थे, सिर्फ Garlic powder ऐड किया था, क्योंकि ऑथेंटिक रेसिपी में नमक मिर्च ऊपर से इस तरह स्प्रिंकल किया जाता है। तो पैटीज़ पे मैंने अच्छे से नमक और Black pepper powder स्प्रिंकल कर दिया है। अब इनकी साइड चेंज कर देंगे। Beef patties को आपने ओवर कुक नहीं करना होता, क्योंकि ओवर कुक करने से ये अंदर से बहुत ड्राई हो जाते हैं, जूसी नहीं रहते। इनको दोनों साइड से तीन से चार मिनट ही पकाना होता है और इनका टोटल कुकिंग टाइम तकरीबन सात से आठ मिनट ही होता है। इनकी साइड चेंज करके मैं इनको दूसरी साइड से भी तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लूँगी और इस दौरान इनको हिलाना नहीं है ताकि इन पे ग्रिल मार्क्स अच्छे से आ जाएं। तकरीबन तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब दूसरी साइड पे भी मैं बहुत अच्छे से नमक और Black pepper powder स्प्रिंकल कर रही हूँ। अब इनकी साइड चेंज करके दूसरी साइड से सिर्फ एक मिनट के लिए कुक करूँगी, क्योंकि ये साइड पहले से पकी हुई है। सिर्फ इसको हमने सीज़न अभी किया है, इसलिए एक मिनट के लिए कुक करना है। बस एक मिनट में ही ये रेडी हो जाएंगे और अब हम पैटीज़ को किसी प्लेट में निकाल लेंगे।
और आप देख सकते हैं कि पैटीज़ का साइज़ थोड़ा सा चेंज हुआ है क्योंकि ये नॉर्मली थोड़ा सा श्रिंक होते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा श्रिंक नहीं हुए। और उसका रीज़न ये है कि मैंने जो कीमा लिया था उसमें बहुत ज़्यादा चर्बी नहीं थी। कीमे में थोड़ी सी चर्बी होना ज़रूरी है ताकि पैटीज़ जूसी बने, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा चर्बी होगी तो पैटीज़ बहुत ज़्यादा श्रिंक हो जाएंगे। अच्छा, पहले की तरह मैंने बाकी के पैटीज़ भी रेडी कर लिए हैं और इनके साथ ही मैं यहाँ पे दो प्याज को स्लाइस करके ऐड कर रही हूँ। पैटीज़ के साथ साथ ये प्याज भी कैरेमलाइज़ हो जाएंगे। मैंने प्याज में चीनी ऐड नहीं की, लेकिन अगर आपको इनका स्वीट टेस्ट पसंद है तो आप इनमें थोड़ी सी ब्राउन शुगर भी ऐड कर सकते हैं। जी तो हमारे burger patties और कैरामलाइज्ड अनियन दोनों रेडी हो गए हैं। इनको पैन से निकाल के किसी प्लेट में रख लेंगे और इसी पैन को दोबारा यूज़ करेंगे। जी तो इसी पैन में मैं burger बंस को भी टोस्ट कर रही हूँ। पैन गरम है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दोनों साइड से एक एक मिनट के लिए टोस्ट करें ताकि इस पर अच्छे से ग्रिल मार्क्स आ जाएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक भी कर लें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। सब चीज़ें रेडी हो गई हैं, अब हम इनको असेंबल कर लेंगे। बन के नीचे वाले हिस्से पे burger sauce लगाएंगे। उसके ऊपर मैं कैबेज लीफ लगा रही हूँ, आप चाहें तो आप लेटस लीफ भी लगा सकते हैं। Beef patty रख के उसके ऊपर भी थोड़ी सी burger sauce लगा देंगे और उसके ऊपर कैरामलाइज्ड अनियन लगा देंगे। आप चाहें तो इसमें टमाटर या खीरे वगैरह भी लगा सकते हैं। बन की ऊपर वाली साइड पे भी अच्छे से सॉस लगा देंगे। और जी हमारे beef burgers बिल्कुल रेडी हो गए हैं। इसी तरह से बाकी के burger भी मैंने रेडी कर लिए थे और कुछ burgers में मैंने टमाटर के स्लाइस भी लगाए हैं और कुछ में नहीं लगाए। आप भी इनमें अपनी पसंद की कोई सी भी वेजिटेबल लगा सकते हैं। जी तो हमारे बहुत ही मज़ेदार और जूसी से beef burgers बिल्कुल रेडी हो गए हैं। इस ईद पे आप अपने लिए, अपने घर वालों के लिए ये beef burger ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में फ़ीडबैक भी दीजिएगा कि आपको ये burgers कैसे लगे। वीडियो अच्छी लगी है तो थम्स अप दें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर लें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।